तो हे गाईज कैसे आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो गाईज मैंने रखा है 60 डे स्टडी चैलेंज क्योंकि मेरा एक्जामिनेशन आने वाला है 26 मई को तो गाईज 60 डे चैलेंज का आज पहला दिन है अभी मैं अपनी स्टडी रूम में ग्यारो बजे हैं तो गाईज मैंने अपने 60 डे चैलेंज का जो पहला डे है इसको पहला डे तो नहीं बोलेगे ओविशली इस फ़स्ट नाइट इन अभी स्टडी चैलेंज रखा है इसमें मुझे भर भले हो जाए काईज लेकिन मुझे अपने कुछ में कॉंटेंट को अपने इनो रिविजन करके पूरा करने हैं जो कि मैं कर रहा हूं तो काईज साथ आभी आप देख सकते हो कि किस तरीके से जो इस टड़ी चल रही है और आपको मैं यह जो टाइम है गाईस तो यह इसारी क्या रहा और देखो जो है मैंने अपनी स्टड़ी किस तरह से जो इस पर तयार की है गाईस और कल दीन में सी सेट अपना सुरू होगा ठीक है मॉक टेस्ट वगेरा तो गाईस यहां देख सकते हो कि मैं जो है किस तरीके से अपना स्टड़ी कर रहा हूं जो कि पंचामरीत है जो कि मिन्स में भी पुछा गया था और जैसे कि यहां से मैं स्टड़ी जब कर रहा हूं तो मुझे एक टर्म मिला गा इस ब्लू कारवन और ब्लू कारवन को यहां पर डिफाइन किया गया है तो मुझे ब्लू कारवन नहीं रुखना है मुझे कई तरह के हाइड्रोजन भी ब्लू हाइड्रोजन ग्रे हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन पिंक हाइड्रोजन उसी तरह से ब्लू कार्बन और बलेक कार्बन जितने भी कलर कोडिंग होते हैं उससब के बारे मुझे यहाँ जो है चैट जीपीटी से मुझे अंसर लेकर रिविजन करने हैं तो जैसे की आपके टॉप देख सकते हो कि आगया ब्लू कार्बन तो जैसे म अगर हम बात करें गाईज प्रिलिम्स के जो है फर्स्ट पेपर में जो एक बार एक क्वेश्चन आया था ब्लू कारवन तो I have just searched out that question so let me reveal in front of you you know that beautiful question right now तो गाईज आप कि यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है कि गाईज what is ब्लू कारवन आप देखो यहाँ पर कि ब्लू कारवन क्या है देखो this is the guys question और देखो यह मैंने जो है टीक भी गाईज सही लगाया था कारवन captured by oceans and coastal ecosystems और अगर हम बात करें कि मैं जो अभी study कर रहा हूँ उसका guys क्या हाल है इसको रखते हैं पहले अच्छे से और हाँ तो guys यह देखो कि blue carbon is the carbon absorbed and deposited in biomass and sediments by living organisms in the coastal regions like mangrove, salt, marshes, sea grasses, marine environments guys जब भी मैं अपने इस तयारी में जब भी मैं अपना study कर रहा हूँ revision कर रहा हूँ तो मैं previous year की questions जो है उससे match करते चल रहा हूँ इस बार तो guys guys थोड़े थोड़े से के लिए guys seasite में जो है थोड़े इस सूज अगर आ जा रहा है तो मैं पूरा जो है दिन में seasite के लिए लगा हूँ और night time में अपने total GS1 के लिए और minutes revision के लिए तो guys यहीं अपना चल रहा है day one का study और इसको किसी भी हाल में जो है भी complete करते हैं उसके बाद आपसे मिलते हैं तो hey guys जैसा कि आप देख सकते हो कि study करते करते मुझे एक ऐसा term मिला है और मैं उस term को एक PYQ question से भी आपको प्रूफ करके दिखाता हूँ और हाला कि जब मैंने उस question को किया था तो guys question मैंने गलत कर दिया था और मुझे बहुत अफसूस है तो आईए देखिए मुझे क्या मिला है तो guys first day challenge को study करते करते आप देख सकते हो कि मुझे अपने environment और ecology के इस concept में मुझे एक term मिला है guys greenwashing तो guys use of false or misleading promotion and marketing to you know exaggerate and organizations environmental or sustainable activities तो कोई अगर गलत जनकारी देते हो कि हम अगर कोई काम कर रहे हैं जो environment से जुड़ा है लेकिन आप जो है वो गलत चीजे बता रहे हो आप एक्चुली में कर नहीं रहे हो environment के perspective से लेकिन गलत चीज बता रहे हो तो guys एक जो term है तो मैं उस term को दिखाता हूँ आपको कि मुझे वो term कहां मिला हुआ है तो guys चलो मैं आपको दिखाता हूँ greenwashing तो इस बर थोड़ी से मेरी strategy guys changed है तो जस्त थोड़ा समेट करो आप और मैं आपको दिखाता हूँ greenwashing तो कहां है आजाओ आजारे तो guys मैं भी search कर रहा हूँ देखो देखो guys which of the following best describes the term greenwashing तो guys conveying false impression that a company's products are eco-friendly environmental sound guys यह था इस कांसर लेकिन मैंने ठीक लगाया था C पे इसलिए मेरा जो है गलत हो गया था तो यहीं चीज है और आप देख सकते हो कि वहाँ जो है यह टॉम यहाँ पर आ चुका है तो इसको मैं अच्छे से इस बार revision कर लेता हूँ तो guys ठीक है अपना यह night में अपने study जारी है चलिए बढ़ते आगे तो guys जब ही जो है रात के ना ride जो है बारव बज चुके और थोड़ी थोड़ी जो ठंड है ना वो बढ़ने लगी है इसलिए guys थोड़ा सा मैंने check it together डाल लिए आप देखो और उसके बाद अब सीधे चलते हैं आगे और थोड़ी देर में guys I think कि एक या डेर बज़े जो है मैं चाय तयार करूंगा उसके बाद जो है फिर पढ़ाई शुरू जब तक यह मेरा complete नहीं होता है मुझे नहीं सोना है motivated रहना है थोड़ा टहल कर लो motivated रहो थोड़ा सा अगर सॉंग सुनना है तो सॉंग सुन लो ठीक है और उसके बाद guys फिर से लग जा तो guys अभी जो है करीब time जो हो आप देखो कि 12 बज के लगभग 25 मिनट होने वाला है तो guys जा study करते करते मुझे एक term मिला है जो personally मैं basically उसको पहली बार मैं उसको प तो guys जैसे ही मुझे term मिला तो जो है क्या किया जैसे मुझे यहाँ पर एक term मिला oceanic Kelvin waves तो guys यह मेरे लिए new है लेकिन इलनीनों साधन oscillation में पढ़ाता भी हूं नहीं तुम्हें भी जो ग्रोपी में है I know very well about this concept but I am unfamiliar about oceanic Kelvin waves तो मैंने हाँ पर देखो basically मैंने google किया और जब मैंन Kelvin waves the Kelvin wave is a wave in the ocean or atmosphere that balances the earth's Coriolis force Coriolis force तो ठीक है बहुत ही clear concept है और Coriolis force को balance करने के लिए हमारे अर्थ के atmosphere में या ocean में तो guys atmosphere या ocean में क्यों क्यों क्योंकि atmosphere और ocean यह fluid है ठीक है हवा हो या पानी हो Coriolis force का ज्यादा प्रभाव fluid भी होता है उनके movement को लेकर we all know very well तो उसी उसी Coriolis force को balance करने के लिए एक force पैदा होता है जो कि Kelvin wave है तो यह atmosphere में भी पैदा होगा तो atmosphere ही Kelvin waves है और अगर यह सनुंदर में पैदा होंगे तो oceanic Kelvin waves है तो Kelvin waves basically are the waves that balance the Coriolis force तो basically these waves are just reverse of the Coriolis force तो very good concept to teach तो है guys अभी 12 बज़ कर करीब आपको 40 मिनट हुए है और आप यहां पर देख सकते हो 12 चालीस तो guys जो है अभी मैं एक topic जो है cover कर रहा हूं और उस topic से isolated एक आपको question भी share कर रहा हूं कि किस तरह से question आया था जो कि मेरा सही हुआ था तो guys देख लो मैं अभी जो discussion कर रहा हूं वह है basically global initiative for preventing coral bleaching तो guys एक technique है bio rock technique और एक है guys cryo mesh technique तो cryo mesh technique यह Australia में शुरू किया गया है हम सब को पता है कि Australia में जो great जो barrier reef है guys reef के तीन type होते हैं तो barrier reef को बचाने के लिए जो की space से भी दिखाई देता है और इसी को जो है बचानी के लिए basically एक जो है technique लाया गया है जहां coral के seed को protect किया गया है ओ है cryo mesh तो यह भी पूछा जा सकता है इस बार और एक technique है bio rock जो की आया हुआ है तो मैं आपको दिखाता हूँ तो आप यहां पर देखो bio rock technique restoration of damage coral reef तो यह मेरा जो है सही हुआ था और जैसे कि मैं अभी एक चीजा discussion मैंने किया और वो है wetlands के बारे में अभी मैंने discussion किया था wetlands के बारे में तो रामसर sites basically और wetlands के बारे में तो मैंने इस पर काफी अच्छा discussion किया तो गाईज आपको wetlands को लेकर मैं एक चीज देखा तो गाईज देखो wetlands को लेकर जो है एक बर question आया हुआ था और जो है मेरा यह सही हुआ था wetlands को लेकर और wetlands को लेकर एक और question आपको दिखाते हैं तो गाईज एक ही साल में दो-दो आया था यहां पर देखो कि see early wetlands function as it's kidney इसमें से जो है क्या option होगा तो गाईज देख लो कि यह वाला जो है मेरा correct हुआ था गाईज तो wetlands को लेकर जो है बहुत तरह के questions आते हैं तो मैं यहीं करता हूँ गाईज अगर मैं environment को cover कर रहा हू तो environment को cover करते से मैं मैं जो है जरूर इन सभी चीजों पर ध्यान देता हूँ कि इस चे related क्या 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 question आया था जैसे mangrove है तो mangrove को लेकर question आया था कि किस किस राज्य में mangrove है तो guys काफी quality based education चल रहा है तो अभी देख सकते हो कि 12 बच के 69 मिलेट guys हो चुके एक बच बचना तो यह 2020 में आया था और इसका objective था कि 1000 नकरवन urban forest को establish किया जाएगा इस सहरों में और मैं आपको एक PYQ दिखाता हूं जो कि मेरा शही हुआ था मियावा की method क्या है तो guys इसके option है creation of mini forest in urban areas बस यहीं चीज होता है आप जो है किस तरीके से अपने strategy को change करते हैं और एक quality वाला जो है आप जो education करो self study करो revision करो लेकिन previous year से ज़रूर जूड़े रहो उससे बहुत ही बहतरी नाइडिया निकलता है तो guys अभी रात के बज़े हुए है तेड़ तो आप यहां पर देख सकते हो और यहां देखो environment और ecology का guys यह last जो है revision चल रहा है ठीक है और इसके बाद आजाएगा science and technology तो last revision में guys national green hydrogen mission है guys ठीक है इस पर जो है मैं डिवेट कर रहा हूं खुद से तो guys 2023 के UPC prelims के दो question देखो guys green hydrogen एक question आया हुआ है ठीक है और green hydrogen का जो दूसरा question है हो guys जी यह question green hydrogen का तो सोचो की green hydrogen से एक ही साल में दो दो question आना प्रिलिम्स में वह भी 100 question में कितना important है तो जब भी जो study मतलब मैंने अभी planning यही set की है कि study जब भी करेंगे तो basically अपना एक अच्छी रहनीती के साथ एक new strategy के साथ जो अपनी जो study जारी है guys इसकी previous year में क्या आया था इस topic से related जो मैं अभी पढ़ रहा हूं यह बहुत जुरूरी है कि मैं सही तरीके से study कर पा रहा हूं कि नहीं कहीं खालतु चीज़ तो नहीं पढ़ रहा हूं तो guys यहीं है तो अभी मैं environment और ecology का करीब डिर्ड बचते मैंने इसको समाप्त कर रहा है बचा है इस current affairs magazine का science का portion तो science के portion को जो है रखते हैं आगे तो guys जो है finally यहाँ पर आप देख सकते हो कि करीब जो है पौने दो ठीक है रात हो रहा है और पौने दो जाते जाते मैंने ecology और environment का जो अपना task था goal था मैंने उसको fulfill कर लिया और guys इतने ही आप topics में देखो कि मैंने previous year के कितने सारे questions यहाँ से मैंने निकाल देएं कि देखो यह question यह आया था यह आया था तो guys यही strategy होनी चाहिए आपको smart होना है तो guys ठीक है यार ecology और environment का मैंने टास्क किया पूरा ठीक है तो guys यही रहा मिलते है next blog video में ठीक है टाटा यहाँ बाइ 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 टेक केर